पटना के कंकड़बाग में शनिवार को जेडीएम हॉस्पिटल का उद्घाटन किया गया। उद्घाटन समारोह की मुख्य अतिथि महिला विकास मंच की मुख्य संरक्षिका वीणा मानवी, मंच की अध्यक्ष अरुणिमा जी, युवा संगठन के अध्यक्ष जैकी यादव, हॉस्पिटल के निदेशक राजू कुमार जी द्वारा संयुक्त रूप से फीता काटकर किया गया। काफ़ी किफ़ायती दर पर कोरोना से लड़ने की जेडीएम हॉस्पिटल ने अपनी पूरी तैयारी कर ली है। इसके लिए सरकार को आवेदन भी दिया गया है। जैसे ही अनुमति मिलेगी कोरोना का इलाज शुरू हो जाएगा। बिहार में कोविड सेंटर के रूप में जेडीएम अस्पताल को स्थापित किया जा रहा है, जहां कोरोना के टेस्ट के साथ साथ Covid नाइन्टीन के संक्रमित पॉजिटिव मरीजों का सुचारू, बेहतर एवं किफायती दर में इलाज किया जाएगा। वर्तमान में सामान्य एवं गंभीर मरीजों का इलाज जारी है। उद्घाटन समारोह में महिला विकास मंच, युवा संगठन एवं जेडीएम हॉस्पिटल की पूरी टीम मौजूद थी।
सुबह सुबह जैकी यादव जी का फ़ोन आता है और वो बताते हैं जेडीएम हॉस्पिटल के बारे में। तो ये बहुत जानकर खुशी हुई कि कोई एक डॉक्टर, मतलब राजू कुमार, इस चीज़ के लिए आगे आए और आगे आके उन्होंने गवर्नमेंट से परमिशन लिया और अपने हॉस्पिटल को उन्होंने कोविड सेंटर बनाने का डिसीज़न ले लिया। इसी तरह मैं मतलब तमाम बिहार वासियों से, बिहार के डॉक्टर से अनुरोध करती हूँ कि ये वक्त है कि आप लोग आगे आइए, आप लोग भी अप्लाई कीजिए और जितना हो सके हमारे समाज को मदद करके इस कोरोना से हमें बचाने की ज़रूरत है लोगों को। और जैसे कि राजू जी से अभी बात हुई कि उनके फैमिली में रिलेटिव्स फ़ोन आ रहा है, गांव से फ़ोन आ रहा है कि हम पॉजिटिव पाए गए, तो उनकी आत्मा जगी और वो उन्होंने ये डिसीज़न ले लिया। तो ये तो चलिए जेडीएम तो एक छोटा सा हॉस्पिटल है, लेकिन जाने कितने बड़े बड़े अस्पताल के मालिक लोग बैठे हुए हैं। हमारे पटना की बात कर लीजिए तो पटना में उनकी आत्मा क्यों मर गई है, वो क्यों सोए पड़े हुए हैं, वो क्यों नहीं जग रहे हैं? डॉक्टर को भगवान का रूप माना गया है और आज सारे डॉक्टर घर में घुस के बैठे हुए हैं। पंद्रह परसेंट से बीस परसेंट डॉक्टर भी अगर ईमानदारी से काम कर ले आज पटना में, तो शायद हम लोग ये लड़ाई बहुत आसानी से लड़ के निकल जाएंगे। तो शुभकामनाएं देते हैं पूरे महिला विकास मंच टीम की ओर से कि ये जेडीएम, और हम भी आज खुद एक अपील करेंगे ताकि बिल्कुल कंकड़बाग लोकेशन में नब्बे फीट के पास ये हॉस्पिटल है, और मैं खुद भी अपील करूंगी आज कि कोई भी अगर ऐसे व्यक्ति हैं जिनको डर है कि शायद हमें कोरोना हो गया, वो बेझिझक इस हॉस्पिटल में आए और अपने फैसिलिटी को लेके जो भी उनका इलाज है, ट्रीटमेंट है, प्रॉपर वे में ये प्रदान करेंगे।
देखिए, हम इस लाइन से जुड़े हुए हैं और जैसा कि मैडम पहले बता चुकी हैं, लोगों का, सर्किल के लोग, दोस्त लोग, सारे लोगों का फ़ोन आता है कि मेरे रिलेटिव एम्स में भर्ती हैं, एन एम सी एच में भर्ती हैं, कोई व्यवस्था नहीं है, अच्छे से इलाज नहीं हो रहा है, या मेरे भर्ती करवा दीजिए कहीं, तो बहुत जगह बेड खाली नहीं है। तो इस स्थिति में मतलब हम विचलित हो गए सारे लोग को फ़ोन कॉल से। तो मेरे दिमाग में ऐसा कुछ आया कि कुछ ऐसा किया जाए, और हमारे साथी हैं युवा संगठन के संरक्षक जैकी जी, इनके तरफ से भी ये मतलब सपोर्ट मिला कि आप लोग एक, हम लोग मिलके एक टीम बनाएं और एक हॉस्पिटल ऐसा खोलें जिसमें Covid नाइन्टीन पॉजिटिव मरीजों का इलाज हो सके, इलाज किया जा सके।
इलाज किया।
तो हम लोग टीम बनाए और इसका उद्घाटन किए।
मित्र हैं राजू जी, जो हमारे पिछले एक हफ्ते से हम लोग इस पर पहल कर रहे थे। कोविड नाइन्टीन का जो पेशेंट अभी हमारे सरकार के तरफ से सरकारी अस्पताल में जो व्यवस्था नहीं मिल पा रहा है, जिस कारण से ज़्यादा मौत हो रही है, जहां ऑक्सीजन नहीं मिल रहा, तो सरकार से हम लोग आवेदन दिए हुए हैं इस हॉस्पिटल के मैनेजमेंट के तहत कि हम लोग को परमिशन दिया जाए कोविड नाइन्टीन का पेशेंट को लेने के लिए और उसका इलाज करने के लिए। और और मीडिया बंधु से भी के तरफ से अनुरोध करना चाहते हैं कि सरकार हम लोग को जल्द से जल्द परमिशन दे इस हॉस्पिटल में। हम लोग का पूरा टीम, राजू जी का पूरा टीम, हॉस्पिटल का जेडीएम हॉस्पिटल का पूरा टीम तैयार है कोविड नाइन्टीन पेशेंट को एडमिट लेकर उसका इलाज करने के लिए।
संजय कुमार मुनचुन की bureau report, Swarnim Times, Patna.